हर हर महादेव दोस्तों, आज की इस बहुत ही काम की वीडियों में हम बात करेंगे। साल की सब से बड़ी वैशाक अमावस्या कब है, कब प्रारंभ हो रही है और कब समाप्त हो रही है, वही बात करेंगे। पूजा के शुभ मुहूर्त और पूजा विधी के बारे में और साथ ही जानेंगे। इस दिन किये जाने वाले तीन विशेश कारियों के बारे में जिनको करने से आपकी किस्मत चमक जाएगी और आज के दिन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, किन नियमों का पालन करना च और कौन सी वह गलतियां हैं, जो आज हमें भूल से भी नहीं करनी चाहिए? क्योंकि देखिए, अमावस्यातिति पित्रों को समर्पित होती है, और इसलिए अगर हम अमावस्यातिति पर कोई भी गलती करते हैं, कोई भी ऐसा कार्य करते हैं, जो आज हमें नहीं करना चाहिए, तो इससे हमें पित्रों की कृपा प्राप्त नहीं होती है। पित्रों को कष्ट होता है तो हमारे जीवन में परेशानियां बढ़ती हैं, दुख बढ़ते हैं, कष्ट बढ़ते हैं और सभी प्रकार के हमारे कारियों में बाधाएं आती हैं। चाहे संतान प्राप्ती हो या पिर धन प्राप्ति हो या विवाहित या और कोई समस्या हो यह सभी कार्य आपके बाधित हो जाते हैं इससे आपको पितर दोश लग जाता है या पितरों के आपको कृपा प्राप्त नहीं होती है इसी लिए बहुत आवश्यक होता है अमावस्या तिथी पर कुछ विशेश बातों का ध्यान रखना दोस्तों साथ ही जानेंगे कि अमावस्या के दिन वह कौन से कार्य है जो आज हमें जरूर करने चाहिए और कौन से वह कार्य हैं जो आज हमें भूल से भी नहीं करने चाहिए और सुहागिन महिलाओं को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तो आज की इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे तो आप पूरा वीडियो अवश्य देखें। पित्र दोश से मुक्ति पाने के लिए अमावस्या का विशेश महत्व होता है। इस दिन पवित्र गंगा नदी में ढूब की लगाना। पित्र तरपन, पिंध, दान, हवन और ब्राह्मनों को भोजन कराने जैसे धार्मिक कार्य शुभ माने गए हैं। ज्योतिश के अनुसा यह समय बहुत शक्तिशाली होता है क्योंकि यह चंद्रमा को समर्पित है और इस दिन चंद्रमा अपने अस्त काल में होता है। इस दिन विवाह सगाई, मुंधन और ग्रिह प्रवेश जैसे शुभ कार्य नहीं किये जाते हैं। वैशाक अमावस्या के दिन सत्तु का दान भी दिया जाता है। इस कारण से सत्वाई की अमावस्या भी कहते हैं। अमावस्या के दिन शनी देव को तेल अरपित करना चाहिए। इसके अलावा इस दिन काली उड़द और लोहे का भी दान करना चाहिए। अमावस्या के दिन पितरों के निमित पिंड दान श्राध्ध तरपन करने से पितरों को त्रिप्ति मिलती है। और इस दिन अमावस्या तिथि पर किसी पवित्र नदी के जल से स्नान अवश्य करना चाहिए। अमावस्या तिथि कब प्रारंभ हो रही है। आठ मई बुधवार की सुबह आठ बज कर 51 मिनट पर ऐसे में उदय तिथि के अनुसार आठ मई बुधवार को ही वैश्याक अमावस्या का स्नान दान किया जाएगा और व्रत भी इस दिन किया जाएगा और दक्षिन भारत में शनी जयनती भी इसी दिन मनाई जाएगी। जब भी अमावस्या तिथि दो दिन तक पढ़ती है तो ऐसे में आप पहली तिथि पर शाम के समय पीपल की पूजा कर सकते हैं। कर चार मिनट तक रहेगा। पितरों के निमित्त तरपन वपिंडदान आदिकार ये सुबह ग्यारह बजे से लेकर दो बज कर तीस मिनट तक किये जा सकते हैं। कि वैशाक पूर्णिमा पर शिव वास का भी योग सुबह आठ बज कर 51 मिनट से बन रहा है। इस समय में भगवान शिव का अभिशेक कर सकते हैं। साथ ही काल सर्फ दोश का निवारन कर सकते हैं। अमरित काल महूर्त रहेगा। सुबह 9 बज कर 9 मिनट से लेकर सुबह उस बज कर 37 मिनट तक शनि पूजा का समय रहेगा। शाम 5 बज कर 20 मिनट से रात 7 बज कर 1 मिनट से शनिदेव की पूजा सूर्यास्त के बाद की जाती है। कहा जाता है कि अमावस्या के दिन अगर कुछ खास उपाय कर लिए जाएं तो तीन महादोशों से मुक्ति मिल जाती है। इसलिए अब जाने कुछ विशेश उपायों के बारे में शनी दोश यदि आपकी कुंधली में है, शनी की साढ़े साती या ढहिया है तो व्यक्ति के जीवन में बहुत सारी परेशानियां आती हैं। ऐसे में इस दिन शनी देव की विधिविधान से पूजा करने से शनी देव का आशीरवाद मिलता है। काल सर्प दोश दूर हो जाता है। अमावस्या के दिन काली चीन्टियों को शक्कर मिला हुआ आटा खिलाने से पाप कर्मों का क्षय होता है। अमावस्या के दिन प्राताह का सूर्य भगवान को अर्ग देना चाहिए। अर्ग देते समय तांबे के लोटे में लाल काले तिल ढालना शुब होता है। इसी दिन आपको स्नांदान इत्यादी सभी नियमों का पालन करना है। दोस्तों, आज के दिन अगर आप कुछ बातों का ध्यान रखते हैं, कुछ चीजों का दान करते हैं, तो सभी प्रकार के क्षण दोशों से भी मुक्ती मिलती है। औ और अब बात करते हैं कि हमें आज के दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। लेकिन उससे पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य ही कर ले। तो देखिए, अमावस्यातिति में शास्त्रों के अनुसार आज के दिन प्रातहकाल जल्दी उठकर पवित्र नदियों में सनान करना चाहिए, तो अगर आप जा सकते हैं किसी पवित्र नदी में सनान करने तब तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो अपने घर में भी गंगाजल मिश्रित जल से सनान कर सकते हैं, लेकिन सनान करने से पहले घर की थोड़ी सी साफ सफाई कर लीजिये, अमावस्या तिथी पर घर की सफाई करने से घर से दरिदरता दूर होती है, नकारात्मक उर्जा दूर होती है, और किसी भी प्रकार का ग्रिह दोश हो, वास्तू दोश हो, या फिर किसी की बुरी नजर लगी हो, या कोई श्राप हो, बददुआ हो, किसी की तो समस्त प्रकार की नकारात्मक उर्जा से आपको मुक्ती मिल जाती है, सिर्फ अमावस्या तिथी पर साफ सफाई करने से, सबसे पहले तो यही कारे आपको करना है, कि आज जब आप सुबह उठेंगे, तो पहले घर की साफ सफाई कर लीजिए, थोड़ा बहुत जितना भी आपसे हो पाता है, जैसे कि बहुत से लोगों के प्रशन आते हैं, कि इतनी सुबह हम घर की साफ सफाई करते हैं, तो फिर स्नान करने में बहुत देर हो जाती है, तो देखिए, आप सुबह उठकर जैसे कि घर की जाडू लगा लीजिए, उसके बाद घर के मुख्य द्वार को विशेश रूप से आज साफ रखना चाहिए, तो घर के मुख्य द्वार को अच्छे से साफ कर लीजिए, और जल का छिड़काव कर दीजिए, घर की चोखट आज जरूर साफ होनी चाहिए, घर की चोखट पर थोड़ा सा पानी ढाल कर और अच्छे से धो लीजिए, ये बहुत आवश्यक है, तो घर में आप थोड़ी कम भी सफाई करेंगे, तो चलेगा स्नान करने के बाद आप जैसे कि दिन में भी साफ सफाई करते हैं, आज के दिन अगर घर से जाले उतारे जाते हैं, घर के कोने कोने की अगर साफ सफाई करी जाती है, तो घर में जो परिशानियां होती हैं, वह दूर हो जाती है, तो मान लीजिए कि अगर आप सुबह नहीं कर पाते हैं, तो दिन में भी कर सकते हैं, तो सुबह आप से जितना भी हो पाता है, उतनी साफ सफाई कर लीजिए, लेकिन घर गर के मुख्य द्वार की सफाई जरूर कीजिए। गर के मुख्य द्वार की नकारात्म कूर्जा भी दूर होती है। गर के मुख्य द्वार की सफाई जरूरी नहीं है कि घर की महिलाएं ही करेंगी। कोई भी सदस्य प्रजवलित कर सकता है। और हाँ, आज के दिन पवित्र नदियों में स्नान करने का विधान है। तो देखिए सब के लिए ऐसा संभव नहीं है कि कि किसी भी पवित्र नदी में जाकर स्नान कर पाए, तो ऐसे में आप अपने घर में भी गंगा जल और काले तिल मिलाकर उस जल से स्नान करें। और हाँ, घर में बच्चे हो बड़े हो या फिर बुजुर्ग सभी के लिए इसी प्रकार से जल तैयार करना है। मतलब जल में आपको गंगा जल और काले तिल जरूर मिलाने हैं। अगर इस प्रकार के स्नान करते हैं, ऐसा करने से परिवार का दुरभाग्य दूर होता है। सभी परिवार के सदस्यों के ऊपर किसी भी प्रकार का ग्रह दोश हो तो वह दूर हो जाता है, तो साल की बड़ी अमावस्या है। इस नियम का पालन प्रत्यक व्यक्ति को जरूर करना चाहिए और स्नान करने के बाद भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करें। आप जल में अगर थोड़े से काले तिल मिला कर जल अर्पित करते हैं, तो ये बहुत ही अच्छा होगा। इससे सभी प्रकार के बुरे ग्रह दोशों से आपको मुक्ति मिलती है। और किसी भी प्रकार की शनी जनित पीढ़ा हो तो इससे भी मुक्ति मिलती है। और भगवान की पूजा का विशेश महत्व होता है, तो घर के आसपास अगर पीपल का वरिक्ष हो, तो वहां जाकर आप जल में थोड़े से काले तिल मिलाकर पीपल की जड़ में अर्पित कीजिए, और इसके बाद धूब दीप करके पीपल की पूजा कर लीजिए, और हाँ, आज संध्य का मन में ध्यान करते हुए दीप प्रज्वलित कीजिए, उसके बाद थोड़े से काले तिल उस दीपक में ढाल दीजिए, और अपनी परेशानियों से मुक्ति के लिए अपने पितरों से और भगवान शनिदेव से प्रार्थना कीजिए, इस प्रकार से अगर आप आज के दिन पीपल की पूजा करते हैं, तो समस्त प्रकार के कष्टों से दुखों से आपको मुक्ति मिल जाती है। आज के दिन अगर आप पीपल की पूजा करते हैं, पीपल में दीप दान करते हैं, जल अर्पित करते हैं, तो इससे बहुत अधिक पुन्यफल प्राप्थ होता ह और सभी प्रकार के कश्टों से दुखों से आपको मुक्ति मिलती है। तो ऐसे में अगर आपके घर के आसपास शिव मंदिर हो, तो वहाँ जाकर भगवान भोलेनात के उपर काले तिल जल में मिलाकर अर्पित कीजिए और विधि विधान से भगवान शिव की पूजा आराधना कीजिए। अगर तीनों चीजें आपके पास उपलब्ध हो, तब तो अत्यंत भाग्यशाली हैं। आप आपको इस तरह तीर्थ स्थानों पर जाकर दीब दान करना चाहिए। जल अर्पित करना चाहिए और तेल अर्पित करना चाहिए। शनिदेव के मंदिर में तो आज का दिन इतना श्रेष्ठ है कि आज के दिन अगर आप यह सभी कार्य करते हैं, तो निश्चित ही आपके भाग्ये में चमतकारी रूप से परिवर्तन होगा, और आपके सभी कार्य जो बिगडे हुए हैं, वह सभी कार्य बनेंगे, तो पू उरद की दाल का दान कर सकते हैं, सरसों के तेल का दान कर सकते हैं, कंबल का, यानि की गर्म वस्त्रों का दान करना आज सबसे श्रेष्ठ माना जाता है, वस्त्रों का दान कर सकते हैं, कोई भी वस्त्र का दान करना चाहिए, इसके अलावा धन का दान कर सकते हैं, अन का दान कर सकते हैं, सीधा दान कर सकते हैं, जैसे कि खाने की सामगरी निकाल कर किसी ब्राह्मन के यहां किसी जरूरत मंद के यहां भिजवा सकते हैं, या किसी ब्राह्मन को जरूरत मंद को घर बुला कर भोजन भी करा सकते हैं, तो यह पूरी तरह से आपके उपर निर्भर करता है, जिसका पालन आपको करना चाहिए, अमावस्या तिति पूर्णिमा तिति यह दो ऐसी तितियां है, जिस दिन भूल से भी सुहागिन महिलाओं को बाल नहीं धोना चाहिए, क्योंकि धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सुहागिन महिलाएं, अगर अमावस्या तिथी पर बाल धोती है या पूर्णिमा तिथी पर बाल धोती है, तो इससे पती कष्टों में घिरे रहते हैं, पती की उम्र घटती है और दुरभाग्य का सामना आपको करना पड़ता है, तो भूल से भी अमावस्या तिथी के दिन बाल मत धोए। इस बात का ध्यान रखिए। और हाँ, बैसाख अमावस्या है तो आज के दिन आपको ध्यान रखना है। कि आपके घर में किसी भी प्रकार की तामसिक चीजों का प्रयोग ना हो। जैसे कि अगर आप नियमित तोर पर मांस मदिरा इत्यादी का सेवन करते हैं, तो आज के दिन भूल से भी मत कीजिए। घर में किसी भी प्रकार से लड़ाई जगडा ना हो, वाद विवाद ना हो। इस बात का भी ध्यान रखिए। और हाँ, शाम के समय आपके घर के मंदिर में इशान कोण में शुद्ध गी का दीपक जलाकर मा लक्षमी की पूजा आराधना करते हैं, तो हमेशा आपके घर में लक्षमी का वास बना रहता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई है, तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए, तो मिलते हैं आपसे। अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार हर हर महादेव।